हाई दोस्तों असलाम अलेकूम कैसे आप लोग मेरा नबील है यह वो वीडियो है जिसके लिए आप लोग बहुत टाइम से वेट करेते हैं बहुत लोगों ने बहुत बार मुझे बोला कि को करें सबसे बहुत को कीमत है उसके कीमत है 1,90,000 रुबी लेकिंग मेरे लिए वाले सब्सक्राइब कृटन का है सबसे important चीज इस phone के अंदर जो मुझे लगती है वो एक तो इसकी battery life है अच्छा performance है और इसके cameras है एक मैंने product का promotional वीडियो बनाया था यह आपके उपर depend करता है और यहां पर 1TB variant का लेने का reason भी यह है कि मैंने इसके अंदर बहुत सारे reels बना बना के रखे है इससे में शूट करता हूं तो उसके लिए मुझे काफी श्टोड़िस की जरूरत पढ़ती है अभी थोड़े दिन में इसका 1200 GB फूल हो चुका है तो दूसरे iPhone में या कभी-कभी Android phone में S22 Ultra भी है तो उसके अंदर में एडल का SIM यूज़ करता हूं तब से बले बात करते हैं लॉक स्क्रीन और विजट्स के बारे में लॉक स्क्रीन पर आप देखेंगे तो मैं यहां पे जो Apple का stock wallpaper है वो इस्तमाल करता हूं अगर कस्टमाइज म वाले features है जो यहां पर दिन में कितना वॉक करे होगा रहा और लोकल वैदर दिखाता है बाकी date और टाइम यहां पर आपको देखने मिलता है बहुत ही minimum मैंने यहां पर रखा है चीज़े और lock screen wallpapers में आप एक चीज़ कर सकते हो कि यहां पर focus mode set कर सकते हो यहां पर यहां प फिला जो focus mode use कर रहा हूं that is video recording focus mode अब यह focus mode क्या है आगे आपको बताओंगा कौन से आपको यूज करने चीज़े कौन से बनाने चीज़े लेकिन अभी जाते है next point पर अगला point है क्या मैं कोई widgets इस्तमाल करता हूं except for these lock screen widgets तो नहीं मैं कोई भी widgets इस्तमाल नहीं करता मुझे को waste of time लगता है बस यहां पर दो widgets आपको नजर आएंगे एक है यह headlines वाला widget जो के latest और आज की news बताते रहता है और दूसरा यह विजट से यहां पर battery percentage मेरे अलग-अलग gadgets का जिसे airpods है airpods का case है apple watch है और iPhone है इनकी battery यहां पर दिखाता है अलग मैं इसको ज्यादा refer नहीं क करता हूं ios 16.2 की जिसमें wallpaper नहीं दिखता सिर्फ black screen दिखती है अगर आपके पास ios 16.1.1 है तो 16.2 में आपको यह wallpaper off करने की setting आजएगी सिर्फ आपको time और date यहां पर नजर आएगा तो यह काफी साही चीज़ है distraction minimum होना चाहिए phone की तरफ से अगली चीज़ है control center तो control center में जो है काफी important चीज़े हमको रखनी चाहिए होती है यह तो basic चीज़े है अपना sound और brightness यह वाइफाई की setting चोड़ दो यहां पर मैंने focus mode set कर सकता है यहां पर focus mode जो है मैं one click से set कर सकता हूं do not disturb चाहिए video recording चाहिए sleep चाहिए जो भी है और यहां पर screen orientation lock का option है यहां पर airplay का option ह स्क्रीन mirroring करना है Mac वगर आपर तो वह कर सकता हूं और नीचे आप देखेंगे तो flashlight का option है यहां पर dark light mode यहां पर text size adjustment यह भी काफी important है अगर किसी को चश्मा है और देखनी पा रहा है पंड नी पा रहा है तो भाई पट से size बढ़ा दो text का उसको दिखा दो फिर यहां पर calculator regulator है timer है camera है और यह basic चीज़े है जहां पर low power mode है और यह screen recording है जो मैं काफी use करता हूं अब बात करते focus mode settings की तो देखो यहां पर focus mode जो है आपको control center में मिल जाएगा यहां से आप access कर सकते हो यहां पर new focus अगर आपको बनाना है तो भी बना सकते हो और दूसरी यहां पर अगर कर सकते हो तो उतने ही focus mode रखो एक्चुल में आपको focus करने में help करें से work का है तो आप बना सकते हो मैंने क्या बनाया वो बताता हूं आपको यहां पर do not disturb है जो कि मैं use करता हूं ऐसी casually मतलब जादा messages वागर आ रहे है मुझे अभी देखना नहीं फिलार not disturb पे दाल दिया ले focus जो है automatic on हो जाता है और 7 बज़े जो है सुबा के यह बंद हो जाता है तो यह सूने का ड़ाए मैं अपना और इसमें अपने को no disturbance चाहिए सिफ घरवालों के जो favorite contacts है मेरे उनके contacts में add कर रखा हूं बाकी दुनिया का कोई भी इंसान हो वो मुझे contact नहीं कर सकता उस दूरान जब मैं video record करता हूं तो इसका नाम मैं video recording करके रखा है और उसको on कर देता हूं तो थाकि कोई video बनाने करें पर disturbance नहीं हो क्योंकि video का फ्लो है वो तूट जाता है इसके बाद settings के अंदर मैं आपको अपनी notification setting बता देता हूं तो यहां पे count stack और list तीन है मैं count पर रखता हूं यहां पर मिलेगी कली video बनाया है वो check out कलेना आपको समझ में आ जाएगा अच्छे से अब यहां पर दोनों मेरे home screen दिखा देता हूं कोई भी विजट वगरा नहीं बता चुक हो पहली home screen के अंदर जो basic application apple के stock होते वो है Gmail जो email account है मेरा वो Gmail वाल है वो यहां पर Apple mail भी use कर सक सब साइड में पड़ेवे app library के अंदर और यहां पर आप देख सकते हैं मेरे social media की जो accounts है instagram youtube youtube studio snapchat यह सारे यहां पर मिल जाएंगे तो इसी पर मैं active हूं इसके अलावा जादा कहीं active रहता नहीं और link tree आपको यहां पर मिल जाएगा देखने के link tree क्या करते है basically आपके लिए free account बना के देता है जिसमें आप instagram की bio में कोई link add करते हो तो इसमें अलग-अलग links होकर आप add करके रख सकते हो तो यह free चीज है आपको download करना है तो कर सकते है वाकि यहां पर नीचे जो है call safari आपका messages और यहां पर WhatsApp है इसके अलावा में ज्यादा कोई application day-to-day life में यूज नहीं करता यह अपने काम के और social media account सब एक साथ आगे और second page अगर आप देखेंगे यहां पर मुझे मेरे finance के application है जहां पर ticker tape है stock analysis के लिए money control भी उसी के लिए है काइट जीरो था है stock investment के लिए और यह coin DCX है जो के मैं देखता नहीं crypto तो अभी टूप चुका आपको मालूम है तो दुख होता है वो देखकर और यहां पे गूगल पर आपको मिल जाएगा जो daily use करता हूँ के लिखा रहा है इस पर tap करो या फिर ऐसे swipe down करो जो भी application यहां पर नहीं है और कभी-कभी आपको यूज करना है वो यहां से search करके आप यूज कर लो open कर लो तो वह सही रहता है अब इसके अलावा में video editing वगरा करने के लिए कि जो application यूज करता हूँ बताने के पहले जो केसे स्क्रीन गार्ड मैंने एक देड मैंने से यूज कर काफी अच्छे quality के high quality के वह मैं आपको बताना चाता हूँ पहले देख लीजिए उसके बाद आगे continue करेंगे यह वो cases जिनके बार में बताना चाता हूँ यह banks company वह है जिन्होंन अजीब सा लगेगा आपको quality अच्छी है और सिर्फ 0.4 mm जो है इसकी thickness है मैं recommend बिल्कुल भी नहीं करूँगा कि यह cover आप लो क्योंकि फोन अगर इसमें से आपका गिरा तो शायद आपका फोन बचेगा ने लेकिन अगर आपको एकदब minimalistic look शी है जिससे पता ही नी चले के फोन पर कोई case आपने डाला है तो सिर्फ scratches आपका फोन को यह बचा है तो आप इसके लिए जा सकते कोई भी drop protection इसमें आपको मिलता नहीं camera वगर प्रॉपली covered है दूसरा यहापर जो case है यह इनका clear case है अब इसके बार बता दे तो आपको यह apple के अलावा एक ऐसा case मुझे द इतना हुआ है दिखाऊ आपको तो बहुत ही minimum जो है yellow हुआ है और apple के महेंगे case के मुगाबले इसकी price तो कम है यहापर इसके लिए जा सकते हो कर आपको clear case चाहिए तो फिर यह translucent type का case इनका है और यह सारे drop tested cases है यहापर आपको देड़ मीटर तक की protection मिलेगी 5-6 feet तर से आप kevlar वाला kevlar तो आप पदा ही होगा जो के bulletproof jacket वकरा बनाते यह certified military grade case है और यह जो है काफी सही quality का लगा यह भी मैं use कर तो लेकिन अगर आपको logo वकरा दिखाने का शूर के तो यह काम का नहीं है यहापर देख से किस्टेप की quality अंदर का material भी काफी जबदर से बचाएगा बी काफी इसमें जो है solid लगता है आपका इस पर आप यह केस लगा दियो तो मतलब मजबूत केस है और यह max safe compatible पर चिपका दो इस पर charger चल जाएगा कितम सही से दो और केसे है यहापर 14 pro के लिए 14 pro में पस है नहीं तो यह dummy model पर लगा दिया यह भी केस काफी सही लगा मुझ स्क्रीन प्रोटेक्टर आता है जो कि बहुत ही हाई कॉलिडी का है इसको लगा के भी दिखाता हो कितना ही इसी है लगाना इसमें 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 दिये गए वाइप से अपने फोन को अच्छे से आपको clean कलेना है एक इतना बड़ा anti-dust trigger मिलता है जिससे आप अपने प्रोटेक्टर भी आता है जो camera lens के पीछे जो है अटाच हो जाता है वो भी काफी easy to use है आप चाहे तो वो भी purchase कर सकते है सबी चीजों का link description में मिल जाएगा अब यह आप एप्स वर वीडियो एडिटिटिंग भाई वीडियो एडिटिंग के लिए iMovie भी आता है आपको L इस्तमाल जो है मैंने काफी किया है और मुझे अच्छा लगा मतलब फोन पर वीडियो एडिट करना है तो काफी सार एफेक्स वगरा है वह यूज कर सकते हो लेकिन मैं इसको यूज नहीं करता क्यूंकि मैं वीडियो एडिट हो जाता अपना Mac पे उस पर मैं देखता नहीं नाम है इमेजिंग आज तो यह सोनी का इमेजिंग एज अपने सोनी के कैमरा से पैर हो जाता है बिजनेस के बहुत सारे आप्लिकेशन होते है जो के फ्री आते आपके आइफोन में लेकिन मैं वह यूज नहीं करता अपना बिजनेस अपना सोशल मीडिया यह और इसके अला अब बात करें गेम्स की तो यहां पे गेम्स में दो चीज रखी वी है एक BGMI है जो मैं नहीं खेलता हूं और गंज आफ वूम है जो टाइम पस के लिए कभी खेल लिया तो खेलता हूं क्योंकि तना डाय मिलता नहीं कभी दिल किया थोड़ी बहुत गोली ओली चलाई जाए गंज आफ वूम के लेता हूं यह 120 fps सपोर्ट करता है इसलिए रीडिंग अप्लिकेशन मेरे फोन में कोई नहीं है मैं रीडिंग करना पसंद नहीं करता हूं मैं वीडियो वॉचिंग पसंद करता हूं या चलो कुछ सुनना है तो सुन लिया लेकिन रीडिंग करने का अप अप्लिकेशन मुझे देखने मिल जाती है इसके अलावा मैं कोई भी थर्ट पाड़ी आप इस्तमाल नहीं करता हूं और जो एप्स मुझे रेग्यूलर लगने वाले नहीं लेकिन मुझे आप्स रखने है तो मैं उनको आफ लोड करके रखता हूं ताकि फोन का डेटा ना उपर से आप गुगल ड्राइब भी रख सकते हो गुगल फोटोस का इस्तमाल कर सकते हो आइफोन में लेकिन यहां पर मैं जो आइकलाउड लिया है मैंने वह 50GB का जो है लेके रखा है 75 रूपीज पर मंत का इसमें मुझे जो है काफी सारी चीज़े मिल जाती है एक तो एक जाएगा और फेस अनलॉकिंग जो है वह मैं यूज करता तो यह मुझे काफी जो है सही में लगता है आइफोन का लोगने का सेम चीज मैंने वाट्साइप भी लगा कर रखी तो वाट्साइप उपन करूं तो बिना मेरे फेस आडी के ओपन नहीं होगा सेम चीज मैंने फो इतने भी मेरे social media accounts है जो भी मेरे important accounts है उनका यहां पर मुझे two factor authentication का 30 seconds के लिए one time password बिलता है जिसको मैं enter करके फिर login कर सता हूँ जब तक यह चाबी किसकी बास नहीं है वो मेरा जो है कुछ नहीं बगार सकता मतलब मेरे social accounts का जिसमें hack होने के बहुत जादा chances होते है तो यह आइपाड 10 generation है आइपाड pro भी है airby m1 वाला है लेकिन मैं यह यूज कर रहा हूँ फिलाल क्योंकि यह keyboard जो है मैंने इसके साथ लिया हुआ है जो के काफी सही लगता है मुझे typing वाला करने के लिए notes बनाने के लिए एरपोड में अभी मैं फिलाल यूज कर रहा हूँ airpods pro second generation जो के मुझे अभी काफी सही product लग रहा है इनका और watch में मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ apple watch ultra और macbook मेरे पास है macbook pro 16 इंच वाला जो के macbook pro m1 pro वाला model है 16GB RAM वाला इसके अलावा यह बाकी सारे आइफोंस का भी मैं इस